हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूं काफ़ी अच्छे होंगे। तो दोस्तों साल 2023 अब एंडिंग की ओर है, मतलब 2023 का साल अब खत्म होने वाला है। तो अब इस साल में जो भी IPOs आए, मतलब साल 2023 के अंदर जितने भी IPOs आए उनमें से टॉप 10 IPOs ऐसे कौन से हैं जिन्होंने सबसे बढ़िया Return बनाके दिए, मतलब जिन्होंने सबसे बढ़िया परफॉर्मेंस दिखाया है 2023 के अंदर। तो जानेंगे हम इस वीडियो के अंदर टॉप 10 IPOs के बारे में जो कि साल के सबसे बेस्ट IPOs रहे। हालांकि ये लिस्ट बताने से पहले आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं कि कौन-कौन से ऐसे IPOs हैं जो टॉप 10 के अंदर रहे। आप भी अपनी लिस्ट जो है लास्ट में मैच कर सकते हैं। तो दोस्तों इस साल करीब करीब सत्तावन मतलब 57 IPOs लॉन्च हुए थे 2023 के अंदर, और IPOs के द्वारा जो पैसे जुटाए थे, टोटल, टोटल पैसे जो जुटाए गए हैं उन पचास हजार चार सौ करोड़ रुपए, बहुत ही जबरदस्त अमाउंट पैसा मतलब बरसा है 2023 के अंदर। ये फोर्थ लार्जेस्ट है, मतलब जो पैसा बरसा है, मतलब जो पैसे जुटाए गए हैं फोर्थ लार्जेस्ट नंबर पर आता है 2023 के अंदर। और उसके अलावा टोटल नंबर ऑफ जितने भी IPOs आए उसमें से सेकंड नंबर पर आता है। फर्स्ट नंबर पर साल 2021 था, पैसों के मामले में भी, नंबर ऑफ IPOs के मामले में भी। और ये चीज मैं आपको कल क्लियर कर चुका हूं। और दोस्तों इस साल का सबसे बड़ा IPO कौन सा रहा, मतलब सबसे बड़ा इश्यू साइज कौन से IPO का रहा, तो वो है मैनकाइंड फार्मा का IPO, जिसका इश्यू साइज सबसे बड़ा था 4326 करोड़ रुपए का। तो अब दोस्तों जानते हैं इस साल के टॉप 10 IPOs के बारे में जिन्होंने सबसे बढ़िया Return बनाके दिए हैं और अभी भी काफी बढ़िया Return बनाके दे रहे हैं। वैसे दोस्तों काफी अच्छे अच्छे IPOs हैं, तो 10वें नंबर पर मैं जिस IPO को लेना चाहूंगा वो है Concord Biotech का IPO, जिसकी लिस्टिंग 18 अगस्त 2023 को थी और इसका इश्यू प्राइस है सात सौ इकतालीस रुपए। अभी जो इसका प्राइस चल रहा है चौदह सौ इकहत्तर रुपए। ये हाई जाकर आया है पंद्रह सौ उनचालीस रुपए पर, मतलब हाईएस्ट जाके आया है, मतलब लगभग जो पैसा है हमारा दो गुना हो गया है। और परसेंटेज में Return की बात करें तो 100% से ऊपर के Return बनाके दिए हैं Concord Biotech के IPO ने। आप में से किन किन लोगों को Concord Biotech का IPO अलॉट हुआ था मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, या बाद में किसी ने लिया है तो वो भी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। फिर दोस्तों नौवें नंबर पर जो IPO है जिसको मैं लेना चाहूंगा वो है EMS Limited का IPO। EMS Limited, इसका IPO 21 सितंबर 2023 को इसकी लिस्टिंग थी। दो सौ ग्यारह रुपए के अंदर ये IPO आया था, इसका इश्यू प्राइस था दो सौ ग्यारह रुपए और अभी जो इसका प्राइस चल रहा है चार सौ चौबीस रुपए और ये हाई जाकर आया है चार सौ सत्तासी रुपए पर। तो इस हिसाब से भी देखिए तो दो गुना से ज्यादा इस IPO ने भी Return बनाके दिए हैं, मतलब 100% से भी ज्यादा के Return बनाके दिए हैं इस IPO ने भी। आप में से किन किन लोगों को EMS Limited का IPO अलॉट हुआ था मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। फिर दोस्तों आठवें नंबर पर मैं जिस IPO को लेना चाहूंगा वो है उत्कर्ष स्मॉल फाइनेंस बैंक का IPO, 21 जुलाई 2023 को इसकी लिस्टिंग थी और ये IPO की जो प्राइस थी बहुत ही रीजनेबल, सिर्फ पच्चीस रुपए के आसपास। और अभी जो इसका प्राइस चल रहा है तिरपन पॉइंट पिचासी रुपए और इसने जो हाई बनाया है इकसठ पॉइंट साठ रुपए का, मतलब दो गुना से भी ज़्यादा का Return बना के दिया है इस IPO ने। मतलब परसेंटेज वाइज देखें तो हंड्रेड परसेंट से भी ज़्यादा के Return बना के दिए हैं। और आप में से किन किन लोगों को ये IPO अलॉट हुआ था और किन किन लोगों ने बाद में इसको बाई किया है, मैंने पर्सनली बाद में बाई किया था और लिस्टिंग वाले दिन इसको सेल कर दिया था प्रॉफिट लेके। फिर दोस्तों सातवें नंबर पर मैं जिस IPO को लेना चाहूंगा, विष्णु प्रकाश आर पुंगलिया का IPO. ये मेरे है सिटी की ही कंपनी है। पाँच सितंबर 2023 को इसकी लिस्टिंग थी। नाइन्टी नाइन रुपीज़ के अंदर ये IPO अलॉट हुआ था, मतलब इसका इश्यू प्राइस था। अभी इसका भाव दो सौ पंद्रह रुपए के आसपास चल रहा है और इसने जो हाई बनाया है दो सौ बयालीस रुपए का। और इस हिसाब से भी इसका Return देखिए, इसने अभी जो अभी तक जो इसका Return चल रहा है एक सौ अठारह परसेंट के आसपास, मतलब दो गुना से ज़्यादा इसने भी Return बना के दे दी है। बहुत ही शानदार Return है। फिर दोस्तों छठे नंबर का जो IPO है सेनको गोल्ड का IPO. Senco Gold का IPO मुझे पर्सनली अलॉट भी हुआ था और ये IPO आया था चौदह जुलाई 2023 को इसकी लिस्टिंग थी और इसका जो प्राइस था तीन सौ सत्रह रुपए के आसपास और इसने जो हाई बनाया था आठ सौ तेईस रुपए। मतलब लिस्टिंग तो थोड़ी सुस्त देखने को मिली थी, ठीक ठाक देखने को मिली, बीस परसेंट जैसा प्रॉफिट देखने को मिला था, पर बाद में ये शेयर जबरदस्त इसने ग्रोथ की थी और अभी इसका भाव छह सौ छिन्नू रुपए के आसपास चल रहा है। और इस IPO ने हाईएस्ट जो Return बना के दिए हैं एक सौ साठ परसेंट, वन सिक्सटी परसेंट के Return बना के दिए हैं। बहुत ही शानदार Return है, मतलब पैसा लगभग दो पॉइंट छह गुना हो गया है। फिर दोस्तों पांचवें नंबर पर मैं जिस IPO को लेना चाहूंगा वो है सिग्नेचर ग्लोबल का IPO. सत्ताईस सितंबर 2023 को इसकी लिस्टिंग थी। इश्यू प्राइस था तीन सौ पिचासी रुपए के आसपास ये IPO हमें अलॉट हुआ था और अभी जो इसका प्राइस चल रहा है आठ सौ सतहत्तर रुपए के आसपास, मतलब अपने ऑल टाइम हाई के नजदीकी ये शेयर चल रहा है। इस हिसाब से करीब करीब इसने अभी तक एक सौ सत्ताईस परसेंट के Return बना के दिए हैं। बहुत ही बढ़िया Return है। फिर दोस्तों चौथे नंबर पर मैं जिस IPO को लेना चाहूंगा वो है टाटा टेक्नोलॉजीज का IPO. इंडिया का मोस्ट अवेटेड IPO जिसका सभी को इंतजार था इस साल 2023 के अंदर सबसे most awaited IPO Tata Technologies का ही IPO था, आपको पता ही होगा, सभी लोग इंतजार कर रहे थे। और ये IPO आया कब आया? जब जब क्या ही मेरे भाई की शादी थी, मैं खुद बिजी था उस टाइम ऐसे IPOs आए थे और IREDA का IPO भी इससे ही टाइम आया था। तो पाँच सौ रुपये के अंदर अलॉट हुआ है और ग्यारह सौ अस्सी रुपये अभी इसका भाव चल रहा है। ये हाईएस्ट जाके आया है चौदह सौ रुपये के आसपास, तो लगभग तीन गुना जैसा Return, मतलब पैसे जो है लगभग तीन गुना जैसे हो गए। अगर परसेंटेज वाइज देखें तो एक सौ अस्सी परसेंट हाईएस्ट Return बना के दिए हैं। और दोस्तों आप लोगों में से किन किन लोगों को टाटा टेक्नोलॉजीज का IPO अलॉट हुआ था मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। फिर दोस्तों मैं तीसरे नंबर पर लेना चाहूंगा Netweb Technologies का IPO, जो कि लिस्ट हुआ था सत्ताईस जुलाई 2023 को। पाँच सौ रुपये इसका इश्यू प्राइस था, मतलब पाँच सौ रुपये के अंदर अलॉट हुआ था और इसकी जो अभी भाव चल रहा है ग्यारह सौ सत्तासी रुपये और ये हाईएस्ट जाके आया है तेरह सौ आठ रुपये पर।
मतलब 2.6 गुना जैसे Return हाईएस्ट इसने बना के दिए हैं। पैसे लगभग ढाई गुना जैसे कर दिए। परसेंटेज वाइज देखें तो 160% जैसे Return ये अभी तक बना के दे चुका है। और ये जो मैं लिस्ट बता रहा हूँ करंट प्राइस के हिसाब से सबसे ज़्यादा जो Return है उस हिसाब से मैं लिस्ट आपको बता रहा हूँ। फिर दोस्तों दूसरे नंबर पर मैं जिस IPO को लेना चाहूँगा, क्या कोई आपके पास गैस है तो गैस कर लीजिए, उसका नाम है Cyient DLM का IPO। आप में से किन किन लोगों को Cyient DLM का IPO अलॉट हुआ था मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। और इस IPO की लिस्टिंग थी 10 जुलाई 2023 को। दो सौ पैंसठ रुपये के अंदर ये IPO अलॉट हुआ था। छह सौ पचहत्तर रुपये अभी इसका प्राइस चल रहा है। सात सौ अठहत्तर रुपये ये हाई जाकर आया है। तो लगभग Return दो पॉइंट तिरानवे गुना, मतलब लगभग तीन गुना जैसा Return बना के दे दिया है इस IPO ने अभी तक। और एक सौ तिरानवे परसेंट जैसे Return अभी तक इसने बना के दिए। बहुत ही शानदार Return है। आप में से किन किन लोगों को अलॉट हुआ मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। फिर दोस्तों सबसे पहले नंबर पर मैं जिस IPO को लेना चाहूंगा, आप लोग गैस कर सकते हैं, मतलब मैं जब तक अभी बताऊं तब तक आप गैस कर सकते हैं कौन सा IPO जो पहले नंबर पर है और सबसे बढ़िया उसने Return बना के दिए। आप लोग गैस करके मुझे कमेंट करके जरूर बताइए, गलत सही कोई दिक्कत नहीं है। तो दोस्तों वो पहला नंबर पर जो IPO है वो है IREDA का IPO, Indian renewable energy development agency. ये गवर्नमेंट कंपनी है। 29 नवंबर को इसकी लिस्टिंग थी और 29 नवंबर को मतलब मेरे भाई का जो रिसेप्शन था वो 29 नवंबर को ही था। मैं बिजी था, मतलब मैं ये शेयर जो है लेना चाहता था लिस्टिंग के बाद, मुझे अलॉट नहीं हुआ था, मैं लिस्टिंग के बाद लेना चाहता था। करीब करीब पैंतालीस से पचास के बीच में इसका प्राइस भी चल रहा था, मैं लेना भी चाहता था, पर मैं खुद बहुत व्यस्त था और मुझे टाइम भी नहीं मिला, वैसे देखने का भी टाइम नहीं था, तो इसीलिए मैं ले नहीं पाया। तो ये शेयर बत्तीस रुपये के अंदर हमें अलॉट हुआ था, इसका इश्यू प्राइस बत्तीस रुपये, अभी भाव चल रहा है एक सौ दो रुपये और ये हाईएस्ट जाके आया है एक सौ तेईस, मतलब वन ट्वेंटी थ्री रुपीज़ के आसपास। और इसने जो लो बनाया था छियालीस पॉइंट अस्सी रुपये के आसपास इसने लो बनाया था। और लिस्टिंग के एक दो दिन बाद भी ये ठीक ठाक मतलब चल रहा था, फिर एकदम अचानक से ये चढ़ गया। तो इसने लगभग जो Return बना के दिए तीन पॉइंट चौरासी गुना हाईएस्ट Return है, मतलब चार गुना जैसे लगभग Return बना के दिए हैं। जिसके पंद्रह हज़ार रुपये लगे थे, मतलब लगाए थे उसने, उसके लगभग पचपन से साठ हज़ार रुपये हो गए। बहुत ही ज़बरदस्त Return. परसेंटेज वाइज देखें तो दो सौ चौरासी परसेंट जैसे Return बना के दिए हैं इस IPO ने। तो ये है सबसे नंबर वन IPO. तो ये है Top 10 IPOs जो मैंने आपको बताए। इनमें से आप लोगों को कौन कौन से IPOs अलॉट हुए मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और उसके अलावा भी काफ़ी सारे IPOs थे, मतलब जो टॉप टेन लिस्ट से भले ही बाहर हैं, पर काफ़ी अच्छे अच्छे Return बना के दिए हैं। शाह पॉलीमर्स का IPO, मैनकाइंड फार्मा का IPO, आरआर काबिल का IPO, प्लाजा वायर्स का IPO, जेएसडब्ल्यू इंफ्रास्ट्रक्चर का IPO, एसबीएफसी फाइनेंस का IPO और भी काफ़ी सारे IPOs जिन्होंने बहुत ही बढ़िया Return बना के दिए हैं। अभी जिनकी प्राइस जो चल रही है उस हिसाब से मैंने आपको पूरी लिस्ट बताई है। फिर दोस्तों मैं वर्स्ट IPOs कौन से थे उसकी भी लिस्ट आने वाले वीडियोस के अंदर आपको बताऊंगा, मतलब जिन्होंने सबसे खराब परफॉर्मेंस किया इस साल 2023 के अंदर, उसकी भी लिस्ट मैं आपको बताऊंगा। तब तक के लिए हमसे जुड़े रहे। वीडियो अगर पसंद आया है तो लाइक जरूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो के अंदर।